Hello guys, H P TET series में आपका स्वागत है। आज की जो हमारी वीडियो रहेगी इसमें हम केमिस्ट्री का इम्पॉर्टेंट टॉपिक मेटल और नॉन मेटल के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, which of the following is the most malleable metal, यानी इनमें से सबसे ज़्यादा मेलेबल धातु कौन सी है। आपके ऑप्शन है gold, silver, copper, both one and two. तो इसका जो सही आंसर रहेगा हमारा बोथ वन एंड टू, यानी जो हमारा सोना और चांदी है वो सबसे ज़्यादा मेलेबल धातु हैं। अब आपको यहाँ से पता होना चाहिए मेलेबल होता क्या है। तो मेलेबल की बात करें, जब धातुओं को पीट पीट कर पीट पीट कर जो है एक पतली जो शीट है यानी चादर उसके रूप में कन्वर्ट करा जा जाता है तो उसको हम मेलेबिलिटी बोलते हैं। ठीक है, जो नेक्स्ट है हमारे पास मोस्ट डक्टाइल मेटल, जो हमारी सबसे ज़्यादा डक्टाइल मेटल है वो हमारी गोल्ड है यानी सोना है। वो आपको यहाँ से पता होना चाहिए डक्टाइल होता क्या है। जब हम धातुओं को पीट पीट कर जो है वो पतली तार, तार यानी वायर बना दें तो उसको हम डक्टिलिटी कहते हैं। तो हमारा जो हमारा सोना है वो सबसे ज़्यादा डक्टाइल धातु है और इतनी डक्टाइल है कि एक ग्राम जो अगर हम सोना लें और उसको पीट पीट कर हम जो है दो किलोमीटर लंबी तार बना सकते हैं। जो नेक्स्ट है हमारे पास, अब यहाँ से आपको कुछ पता होना चाहिए, जैसे हम धातु और अधातुओं को अलग कैसे करते हैं, तो इनके कुछ गुण होते हैं भौतिक और रासायनिक, यानी जो हमारी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं फिजिकल और कुछ केमिकल, उनके बेसिस पे हम इनको डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो प्रॉपर्टीज़, ये कुछ धातुओं की प्रॉपर्टीज़ हैं, जो ये प्रॉपर्टी हैं इससे ऑपोजिट जो है वो धातुओं की प्रॉपर्टीज़ हो जाएंगी। ठीक है, तो धातुओं की सबसे पहली प्रॉपर्टी है लस्चर, यानी वो थोड़े चमकते हैं। ठीक है, चमक चमकीले होते हैं और धातु इससे उल्टे होंगे। इसके अलावा जो हमारा धातु हैं वो हार्ड होते हैं जनरली, ठीक है, कठोर होते हैं। धातु हमारे मेलेबल होते हैं, यानी उनको हम पतली चादरों में कन्वर्ट कर सकते हैं। और डक्टाइल अभी हमने पढ़ लिया कि उनको हम तारों में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो धातु होते हैं वो गुड कंडक्टर ऑफ हीट होते हैं, यानी ऊष्मा के सुचालक होते हैं। ठीक है, और ऊष्मा के सुचालक आपको पता होगा कि उनमें से अगर हम एक साइड से मान लो कि लोहा हमने लिया है और एक साइड से गर्म कर रहे हैं तो क्या होगा, ऑटोमेटिकली दूसरी साइड जो है वो गर्म हो जाती है। इसके अलावा जो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली के सुचालक होते हैं, यानी बिजली एक, अगर हम एक पॉइंट पे बिजली वहाँ पे कनेक्शन दे रहे हैं तो दूसरे पॉइंट पर पहुँच जाएगी। इसके अलावा इनका हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, हाई बॉइलिंग पॉइंट होता है। अब हमने मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट पढ़ा है, बॉइलिंग पॉइंट होता है जिस तापमान पे जो है कोई चीज़ उबलने लगती है उसको हम मेल्टिंग पॉइंट बोलते हैं और सॉरी बॉइलिंग पॉइंट बोलते हैं। जिस पॉइंट पे कोई चीज़ उबलने लग रही है उसको हम बॉइलिंग पॉइंट बोलते हैं और मेल्टिंग पॉइंट जिस पॉइंट पे कोई चीज़ पिघलने लगी है, ठीक है। सोनरस होता है जब भी हम उनको, उन धातुओं को स्ट्राइक करेंगे या किसी चीज़ से मारेंगे तो आवाज़ आएगी, ठीक है। तो ये होता है। तो इससे ऑपोजिट प्रॉपर्टीज़ हो जाएंगी, जैसे सोनरस है तो ये नॉन सोनरस होगी, इनका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा, धातुओं का मेल्टिंग पॉइंट भी कम होगा, पुअर कंडक्टर होंगे ये, ऊष्मा के कुचालक होंगे अधातु वगैरह, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास है, हम भी हमने पढ़ा कि धातु जो है ऊष्मा के सुचालक होते हैं, ऊष्मा और बिजली के। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है ऐसा कौन सा धातु है जो सबसे बेस्ट कंडक्टर, सबसे ज़्यादा सुचालक है ऊष्मा और जो हमारी इलेक्ट्रिसिटी होती है इसका। तो इसका जो सही आंसर रहेगा सिल्वर एंड कॉपर, ठीक है। और यहाँ पे कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं, कुछ ऐसे धातु भी हैं जो क्या होते हैं, ऊष्मा के कुचालक होते हैं। तो वो कौन से होंगे हमारे, लेड और मरकरी। आपसे यहाँ क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ऐसी कौन सी धातु है जो ऊष्मा की कुचालक है, तो वो क्या होगा हमारा, लेड और मरकरी। और अगर आपसे पूछा जाए बेस्ट कंडक्टर कौन है, तो सिल्वर और कॉपर। यहाँ से आपको पता होगा, आपने घर में तारें भी देखी होंगी, आपने जितनी भी तारें देखी होगी आपने देखा होगा मैक्सिमम जो है कॉपर यानी तांबे की तारें लगाई जाती हैं और सिल्वर की क्यों नहीं लगाई जाती, तो इसके पीछे भी दो तीन रीज़न है। एक मैं आपको बता देता हूँ। एक आपको पता है कि जो हमारी चांदी है वो बहुत ज़्यादा महंगी होती है, तो आपने वो गाना सुना होगा कि इसमें जो है तेरा घर सारा बिक जाएगा, तो इतना महंगा होता है। और ऐसे नहीं बिका तो दो तीन दिन बाद अखबार में न्यूज़ आएगी कि घर से जो है वो अब तारों की जो है चोरियां हो रही हैं, ठीक है। इसके अलावा जो हम तारे देखते हैं उसके ऊपर जो कोटिंग होती है वो आपको पता होना चाहिए वो किस चीज़ की होती है, वो होती है पीवीसी की कोटिंग, पॉलीविनाइल क्लोराइड। नेक्स्ट है हमारा, जो हमारी धातुएं होती हैं वो जनरली हार्ड होती हैं यानी कठोर होती हैं। यहाँ से आपको पता होना चाहिए सिर्फ हमारी एक ऐसी एक्सेप्शन है, ऐसी धातु है जो जो रूम टेम्परेचर यानी सामान्य तापमान पर कैसी होती है, तरल होती है। वो कौन सी है हमारी मरकरी। आपसे पूछा जा सकता है ऐसी कौन सी धातु है जो रूम टेम्परेचर पर लिक्विड होती है, मरकरी यानी पारा। जो नेक्स्ट है, जो हमारी नॉन मेटल्स होती हैं, अधातु हैं, वो जनरली कैसी होती हैं, वो भी कठोर होती हैं, इसके साथ साथ ही वो कैसी होती हैं, गैसीय अवस्था में होती हैं। पर इसमें भी एक एक्सेप्शन है, एक ऐसी अधातु यानी नॉन मेटल है जो रूम टेम्परेचर पर कैसी होती है, लिक्विड यानी तरल होती है, तो वो कौन है, ब्रोमीन, ठीक है, ब्रोमीन। नेक्स्ट है हमारे पास, मेटल्स मेटल्स जो हैं, धातु हैं, उनका हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है और बॉइलिंग पॉइंट आपने ये पढ़ लिया है, पर एक्सेप्शन है हमारे पास, ऐसी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ऐसी कौन सी धातु है जिसका जो है मेल्टिंग पॉइंट जो है वो बहुत, वो कम होता है, तो वो कौन है? गैलियम और सीजियम। नेक्स्ट है आयोडीन हमारी कैसी है? अधातु है हमारी आयोडीन, ठीक है। आयोडीन ऐसी अधातु है अकेली जो सोनरस होती है, यानी जिससे अगर आप स्ट्राइक करोगे तो आवाज़ आएगी। अब आपको कुछ अधातुओं के बारे में पता होनी चाहिए। एक हो, हमारा हो गया कार्बन हो गया, इसके अलावा हमारे पास आयोडीन हो गया, आयोडीन, सल्फर, ऑक्सीजन, ये हमारी सभी क्या हैं? अधातु हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, अब हम कार्बन की बात करें, कार्बन क्या है? अधातु है, मतलब ये क्या होनी चाहिए? ये bad conductor of heat and electricity होनी चाहिए, इसका बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट कम होना चाहिए, है ना। अब हमारी जो ये कार्बन है ये दो फॉर्म में रहती है, जो हम टेंथ नाइन टेंथ में पढ़ते हैं। कौन कौन सी हैं उनकी फॉर्म्स को हम बोलते हैं एलोट्रॉप्स, ठीक है। एक है हमारी डायमंड और दूसरी है हमारी ग्रेफाइट। जो तीसरी आप बाद में पढ़ोगे वो होती है फ्लोरीन, ठीक है। तो डायमंड जो है वो हमारी ऐसा अधातु यानी कार्बन का रूप है, उसका जो है मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट जो है वो हाई रहता है, और इसकी हाइब्रिडाइजेशन भी पता होनी चाहिए। तो जो हमारा डायमंड है इसकी हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री है। ग्रेफाइट जो है हमारा ये एक गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, ये अधातु बट ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, ये आपसे पूछ सकते हैं। और इसकी हाइब्रिडाइजेशन होती है एस पी टू हाइब्रिडाइज, ठीक है। जो एल्कली मेटल, ये आपको पता होगा एल्कली मेटल कौन से होते हैं, जो हमारा ग्रुप वन होता है उसको हम एल्कली मेटल्स बोलते हैं। ये जनरली कैसे होते हैं, ये मैक्सिमम सॉफ्ट होते हैं। आपको पता है हमारी जितनी भी धातुएं होती हैं वो कठोर होती हैं, बट जो एल्कली मेटल्स होती हैं वो हमारी कैसी होती हैं, वो सॉफ्ट होती हैं और इनको हम आसानी से चाकू के साथ काट सकते हैं। एग्जाम्पल है सोडियम और पोटेशियम। इसके अलावा सोडियम और पोटेशियम का जो है मेल्टिंग पॉइंट भी कम रहता है। तो आपसे पूछ सकते हैं ऐसी कौन सी धातु है जिसको हम आसानी से जो है चाकू के साथ काट सकते हैं, तो वो हमारा सोडियम और पोटेशियम। ये आपके क्वेश्चन है। Name the metal which is liquid at room temperature. ऐसी कौन सी धातु है जो रूम टेम्परेचर पर तरल अवस्था में रहती है, तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो हमारी रहेगी मरकरी, ठीक है। अगर आपसे ऐसा पूछा जाए ऐसी कौन सी अधातु है, नॉन मेटल है जो रूम टेम्परेचर पर तरल है, तो वो होगा हमारा ब्रोमीन। और आपसे पूछा जाए ऐसी कौन सी धातु है जो सोनोरस है, अधातु, तो नॉन मेटल जो सोनोरस है वो हमारी आयोडीन है, ठीक है।
आयोडीन। और सीजियम और जो हमारा गैलियम है, ये ऐसी धातुएँ हैं जिनका जो है मेल्टिंग पॉइंट जो है वो कम रहता है। जो नेक्स्ट है, name the metal which is a poor conductor of heat, यानी ऐसी कौन सी धातु है जो ऊष्मा की कुचालक है। आपके ऑप्शन है लेड, मरकरी, बोथ, सिल्वर। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो हमारा लेड और मरकरी दोनों ही ऐसी धातुएँ हैं जो ऊष्मा की क्या हैं, कुचालक हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट है, जब हमारा मैग्नीशियम जो होता है, ठीक है, मैग्नीशियम, इसको अगर हम जलाएं, ठीक है, हवा में, तो ये कैसी फ्लेम देता है, ये वाइट फ्लेम देता है, ठीक है, वाइट फ्लेम देता है। नेक्स्ट यहाँ पे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है, जब हमारे पास कोई भी धातु है एम यानी मेटल जिसको हम बोलते हैं, उसको हम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाएं, ठीक है, तो क्या देता है वो एम ओ यानी मेटल ऑक्साइड देता है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, मान लो कोई भी धातु है एम, ठीक है, उसको हम ऑक्सीजन के साथ उसका रिएक्शन हो रहा है तो वो हमें देता है एम ओ यानी मेटल ऑक्साइड यानी धात्विक ऑक्साइड देता है। यहाँ तक हो गया। अब नेक्स्ट है हमारे लिए एम्फोटेरिक ऑक्साइड क्या होते हैं। एम्फोटेरिक ऑक्साइड, तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड जो होते हैं वो कैसे होते हैं, वो एसिडिक भी बिहेव कर सकते हैं और बेसिक भी बिहेव कर सकते हैं, और बनाते क्या हैं, सॉल्ट प्लस वाटर, ठीक है। यहाँ से आपका, आपको सिंपल एग्जांपल दे के समझाता हूँ। जैसे हमारा कोई दोस्त है, उसका नाम है हर्ष, ठीक है, हर्ष है। अगर वो हमारे साथ बात कर रहा है तो वो एक सख्त लौंडा है, ठीक है, तो वो पिघलता नहीं है, और जैसे ही वो लड़कियों के साथ बात कर रहा है तो वो एकदम से पिघल जाता है। तो क्या हुआ, यहाँ पे और जैसा बिहेव कर रहा है, यहाँ पे और जैसा बिहेव कर रहा है। तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स भी ऐसे ही होते हैं। ये क्या करते हैं, जब ये एसिड के साथ रिएक्ट करेंगे एम्फोटेरिक, कोई एसिड है, मान लो मैंने मान ले लिया एच सी एल, ठीक है, एच सी एल ये एसिड है, और इसके साथ जो है एम्फोटेरिक ऑक्साइड ले लिया मैंने, एल्यूमिनियम ऑक्साइड ये ले लिया, तो एसिड के साथ ये रिएक्ट करेगा बेसिक की तरह, ठीक है, और क्या बनाएगा, A L C L three plus H two O. बाकी आप इसको बैलेंस कर सकते हैं, आपको बैलेंस करना आना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे आप बैलेंस कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पे इसने एसिड के साथ रिएक्ट किया तो ये बेसिक होगा, ठीक है, और अगर यही अगर एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो है वो किसके साथ रिएक्ट कर रहा है, वो बेस के साथ रिएक्ट कर रहा है। मैंने बेस ले लिया और एल्यूमिनियम ऑक्साइड ले लिया, तो ये क्या बना देगा, Two N A L O two plus H two O, यानी ये बना देगा सोडियम एलुमिनेट। यहाँ पे ये एसिड के साथ रिएक्ट कर रहा था तो ये बेसिक रिएक्ट कर रहा था, यहाँ अगर बेस के साथ रिएक्ट कर रहा है तो ये एसिडिक रिएक्ट करेगा, ठीक है। यहाँ पे आप बाकी इक्वेशंस को बैलेंस कर सकते हैं। तो हम आपसे पूछ सकते हैं कि इनमें से जो है आपको एग्जाम्पल दे देंगे कि which of the following is an amphoteric oxide. तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड आपको नॉर्मल जो पता होना चाहिए, एक हो गया हमारे पास A L two O three हमारा एल्यूमिनियम ऑक्साइड, और एक होता है हमारा Z N O zinc oxide. ये हमारे दोनों ही एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स होते हैं, ठीक है। अब आपको यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट जो हम अभी हमने पढ़ा कि धातु जो है ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्या बनाते हैं, मेटल ऑक्साइड बनाते हैं। अब आपको पता होना चाहिए मेटल ऑक्साइड होते कैसे हैं, एसिडिक होते हैं, बेसिक होते हैं, कैसे होते हैं। तो ये जो हम एम ओ हमारा बना वो कैसा होता है, बेसिक होता है। आपको पता होना चाहिए बेसिक होता कैसे है। मान लो कि इसको अगर हम जो है मेटल ऑक्साइड लेंगे और इसको हम लिटमस पेपर के साथ चेक करेंगे तो लिटमस पेपर क्या करता है, लिटमस पेपर जो है अगर कोई चीज़ बेसिक है, यहाँ पे बोल रहे हैं ये बेसिक है, तो बेसिक होगा तो ये क्या करेगा, ये जो लिटमस पेपर को ब्लू में चेंज कर देगा, ठीक है। रेड लिटमस से ब्लू लिटमस में चेंज हो जाएगा। यहाँ से आपको पता होना चाहिए ये जो मेटल ऑक्साइड हैं ये बेसिक होते हैं। आपसे सीधा क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जो हमारे धात्विक ऑक्साइड होते हैं वो कैसे होते हैं, तो वो हमारे बेसिक होते हैं। और ये कैसे होते हैं, इनसॉल्यूबल इन वाटर होते हैं, यानी पानी में ये नहीं घुलते हैं। बट कुछ एक्सेप्शंस भी हैं इसमें भी। ये जो है एक्सेप्शन है कि ये जो है पानी में कुछ जो है वो घुल जाते हैं, जैसे सोडियम एंड पोटेशियम ऑक्साइड। ये जो हमारे मेटल ऑक्साइड ये पानी में घुल जाते हैं और क्या क्या बना देते हैं, क्या बनाते हैं, ये एल्कलीज बना देते हैं, ठीक है। जो हमारे नॉन मेटल होते हैं, नॉन मेटल जो जो होते हैं वो हमारे नॉन मेटल की जो ऑक्साइड बनते हैं वो हमारे एसिडिक होते हैं, ठीक है। तो ये जो है एसिडिक हमें पता कैसे चलता है, जब भी हम लिटमस पेपर डालेंगे तो ये जो है चेंज हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, एसिडिक, एसिड में अगर हम लिटमस पेपर डालते हैं तो क्या होता है, वो कैसा हो जाता है, वो ब्लू लिटमस से जो लिटमस पेपर है वो रेड में कन्वर्ट हो जाता है। तो नॉन मेटल ऑक्साइड में जब भी हम लिटमस पेपर डालेंगे तो क्या होगा, ये लिटमस पेपर ब्लू लिटमस से रेड में कन्वर्ट हो जाएगा, जिससे हमें पता चलता है कि ये जो है वो एसिडिक है, ठीक है। जो नेक्स्ट है हमारे पास, सोडियम और पोटेशियम, ये अभी हमने पढ़ा, ये कैसे होते हैं? एक तो आपको पता है इनको हम आसानी से चाकू के साथ काट सकते हैं। इसके अलावा ये काफ़ी ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। इनको हमें किसमें रखना पड़ता है? केरोसिन ऑयल में, मिट्टी के तेल में रखना पड़ता है। अगर हम इनको बाहर ही रख देंगे तो ये क्या करते हैं, ये एकदम से रिएक्ट कर जाते हैं और क्या करते हैं, एक आग पकड़ लेते हैं ये, ठीक है। जो नेक्स्ट है हमारे पास एनोडाइजिंग। एनोडाइजिंग क्या होता है? मान लीजिए एल्यूमिनियम है, ठीक है, एल्यूमिनियम पे एक एल्यूमिनियम हमारा क्या है, मेटल है ना, मेटल पे क्या होगा, ऑक्साइड की परत चढ़ जाएगी और मेटल ऑक्साइड बन जाता है। तो वैसे ही मेटल हमने ले ली एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम पे ऑक्साइड की परत चढ़ गई, तो इसको हम बोलते हैं एनोडाइजिंग, ठीक है, इसको हम बोलते हैं एनोडाइजिंग। जो नेक्स्ट है हमारे पास, अब कुछ जो हमारे धातु हैं वो कुछ ठंडे पानी के साथ रिएक्ट करते हैं, कुछ गर्म पानी के साथ रिएक्ट करते हैं, कुछ जो है वो स्टीम यानी भाप के साथ रिएक्ट करते हैं और कुछ रिएक्ट करते ही नहीं हैं। तो आपको पता होना चाहिए कौन-कौन से हैं। सबसे पहले जो हमारे ठंडे पानी के साथ रिएक्ट करते हैं, सोडियम और पोटेशियम जो है वो हमारा जो है ठंडे पानी के साथ रिएक्ट करते हैं और क्या करते हैं, एकदम से जो है वो क्या करते हैं, आग पकड़ लेते हैं। ये रिएक्शन जो है वो एक्सोथर्मिक होती है, यानी इसमें बहुत ज़्यादा हीट जो है, सॉरी एक्सोथर्मिक होती है। इसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा हीट एनर्जी रिलीज़ होती है, जिस वजह से एकदम से आग लग जाती है, ठीक है। जो हमारा सोडियम और पोटेशियम हो गया। इसके अलावा जो कैल्शियम है, कैल्शियम के साथ क्या होता है, कैल्शियम को जब, जब हम पानी में रख रखा है तो कैल्शियम क्या होता है, तैरने लग पड़ता है। क्यों तैरने लग पड़ता है? क्योंकि नीचे जो है, अब अगर आपने एग्जाम्पल देखा होगा, आपने रॉड लगाई हो, पुरानी जो रोड रॉड होती हैं अभी भी यूज़ करते हैं कई घरों में, तो रॉड डालते हैं तो आपने देखा होगा जो लोहा होता है उसकी वायर्स, तो उनके साथ क्या होता है, वो जो हमारा कैल्शियम होता है वो जम जाता है, तो वो जम जाता है, आपने देखा होगा ये। तो वैसा ही होता है कि जब कैल्शियम हम जो लेते हैं तो वो क्या करता है, कैल्शियम हवा ऊपर ऊपर जो है रहने लगता है और नीचे आपने देखा होगा बबल्स आते हैं। तो बबल्स जो होते हैं वो किस चीज़ के होते हैं, वो हाइड्रोजन गैस के फॉर्म, फॉर्म में होते हैं। जो हमारा हॉट वाटर है, ठीक है, गर्म पानी के साथ कौन-कौन से रिएक्शन करते हैं, तो जो हमारा मैग्नीशियम है वो किसके साथ रिएक्ट करता है, वो गर्म पानी के साथ रिएक्ट करता है और ये भी ऊपर तैरने लग पड़ता है क्योंकि नीचे जो है वो पानी के बुलबुले इकट्ठे हो जाते हैं जिनमें हाइड्रोजन जो हमारी होती है नीचे हाइड्रोजन गैस।
नेक्स्ट है जिंक आयरन एल्यूमिनियम, ठीक है, ये ना ही गर्म पानी के साथ रिएक्ट करते हैं और ना ही ठंडे पानी के साथ, ये जो है स्टीम के साथ रिएक्ट करते हैं, ठीक है। जिंक, आयरन और एल्यूमिनियम ये जो है स्टीम के साथ रिएक्ट करते हैं और बनाना इन्होंने क्या है, मेटल ऑक्साइड ही बनाते हैं ये हमेशा, क्योंकि जितना भी जब भी हमारी मेटल है वो किसी भी ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करेगी तो बनाएगी तो वो हमारा मेटल ऑक्साइड ही, और साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज़ होती है। सेम कैल्शियम के केस में भी ऐसा हुआ और मैग्नीशियम के केस में भी, कि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बना दिया और क्या कर दिया साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज़ हो जाएगी। जो बुलबुले ऊपर आते हैं वो हाइड्रोजन गैस ही होती है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको पता होगा जब भी हमारा कोई भी धातु है वो किसी भी एसिड के साथ, मैक्सिमम किसी भी एसिड के साथ रिएक्ट करती है तो वो हमें क्या देती है, वो हमें देती है सॉल्ट यानी नमक प्लस हाइड्रोजन गैस देती है, ठीक है। तो मैक्सिमम टाइम जो है ये होता है, बट एक जो हमारे पास नाइट्रिक एसिड होता है एच एन ओ थ्री, जब भी कोई धातु नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट करती है तो कोई भी हमारी जो है हाइड्रोजन गैस रिलीज़ नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि हमारा जो नाइट्रिक एसिड है वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अब यहाँ से आपको चार चीज़ें पता होनी चाहिए, ऑक्सीडेशन, रिडक्शन, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट। अब यहाँ पे बोला ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, जो हमारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है वो क्या करता है, वो रिडक्शन करता है, यानी वो गेन ऑफ हाइड्रोजन करता है। तो ये क्या करेगा, हाइड्रोजन को जो है अपनी तरफ खींच लेगा, जिस वजह से हाइड्रोजन जो है बाहर नहीं निकल पाएगी। <clears throat> नेक्स्ट है हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, यहाँ से अगर आपको कुछ इम्पोर्टेंट बताऊँ तो ये जो है नाइट्रिक एसिड जो है वो क्या है, हाइड्रोजन गैस नहीं निक, निकलती है इससे। बट कुछ केसेस में मेटल अगर हमारे पास या फिर मैग्नीशियम हो या फिर मैंगनीज़ हो तो जो है ये नाइट्रिक एसिड जो है वो रिएक्ट करता है और कौन सी गैस निकल जाती है, हाइड्रोजन गैस निकल जाती है। ये भी एक एक्सेप्शन है जब मैग्नीशियम या फिर मैंगनीज़ के साथ जो है कौन रिएक्ट करता है, नाइट्रिक एसिड, तो हाइड्रोजन गैस निकल जाती है, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारे पास what is aqua regia. Aqua regia क्या है? यहाँ पे एक्वारीजिया जो हमारा होता है एक लैटिन वर्ड है जिसका मीन्स होता है रॉयल वाटर, ठीक है, रॉयल वाटर। तो ये मिक्सचर होता है किस चीज़ का, कंसनट्रेटेड मिक्सचर होता है एच सी एल और नाइट्रिक एसिड का, यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है थ्री रेशो में और नाइट्रिक एसिड होता है वन रेशो में। तो एक्वारीजिया क्या हो गया, एक मिक्सचर है H C L concentrated H C L और कंसनट्रेटेड नाइट्रिक एसिड का, और ये कितना थ्री रेशो वन में होता है। और ये जो है इसमें ये इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, इसमें जो है हमारा सोना या फिर जो हमारा प्लेटिनम है वो भी इसमें घुल जाता है। जो नेक्स्ट है हमारे पास, आपको बताओ रिएक्टिविटी सीरीज़ आपने पढ़ी होगी, जिसमें क्या होता है मेटल्स को हम जो है कैसे रखते हैं, या फिर इंक्रीजिंग ऑर्डर में रखते हैं जैसे वो रिएक्ट करें, या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखते हैं। रिएक्टिविटी सीरीज़ में जो है हम मेटल्स को नॉर्मल डिक्रीजिंग जितना जो कम रिएक्ट करते हैं उसमें रखते हैं। जैसे सबसे ज़्यादा सबसे जल्दी रिएक्ट कौन कर रहा है, उससे लेट रिएक्ट कौन कर रहा है, उससे लेट और सबसे कम, या फिर कोई रिएक्ट नहीं कर रहा, तो हम नीचे को रखते हैं। तो अभी हमने पढ़ा था सोडियम और पोटेशियम जो होती है हमारी सबसे ज़्यादा रिएक्टिव मेटल होते हैं, वो एकदम से आग पकड़ लेते हैं। ऐसे ही धीरे धीरे अगर आप नीचे को आएंगे तो हमारा सिल्वर और जैसे हमारे पास गोल्ड है तो ये तो रिएक्ट ही नहीं करते हैं, बिल्कुल भी नहीं, ये फ्री स्टेट में पाए जाते हैं। आपसे क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि कौन सी धातुएं हैं जो फ्री स्टेट्स में आपको मिलती हैं, तो हो वो हमारा कौन हो जाएगा, हमारा सोना हो गया, चांदी हो गया, ये जो है हमारी मैक्सिमम फ्री स्टेट में मिलती हैं। जो नेक्स्ट है, यहाँ से आपको मिनरल और और गैंग के बारे में पता होने चाहिए। मिनरल्स क्या होते हैं, आपने जब जियोग्राफी पढ़ी होगी सिक्स सेवन क्लास में तो आपने देखा होगा अर्थ की हम तीन लेयर्स बोलते हैं, एक भूपर्पटी होती है, एक मेंटल होती है और एक क्रोड होती है। आपने देखा होगा भूपर्पटी में हमारे मैक्सिमम जो खनिज हैं, खनिज धातु हैं, वो सारे ही कहाँ पे मिलते हैं, मिनरल जो भूपर्पटी में मिलते हैं। तो मिनरल्स जो होते हैं वो वो क्या होते हैं, जो एलिमेंट होते हैं हमारे जो अर्थ क्रस्ट यानी भूपर्पटी में मिलते हैं, उनको हम मिनरल्स कहते हैं, ठीक है। और और क्या होते हैं, मान लीजिए एग्जाम्पल समझ लो आप, जैसे मान लो ये पूरा एक खेत है, ठीक है, आ, आधा खेत है यहाँ पे, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, यहाँ पे सभी चीज़ें हमें मिक्स करके मिल रही हैं, बट बीच में ऐसी जगह है खेत में जिसके नीचे हमें बहुत सारा लोहा मिल रहा है। एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं, तो जहाँ पे ये लोहा बहुत ज़्यादा मिल रहा है तो मतलब एक जगह इसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो उसको हम बोलते हैं ओर, ठीक है, ओर बोलते हैं। और तीसरा होता है गैंग। गैंग आपको पता होना चाहिए, गैंग हमारा क्या होता है, इम्प्योरिटीज़ होती हैं। मान लो ये आप ओर निकाल रहे हो, है ना, तो ओर के साथ और भी अलग अलग चीज़ें होंगी। जैसे आप मिट्टी निकाल रहे हो ना नीचे से, तो क्या होगा, उसमें पत्थर भी होते हैं, छोटे छोटे कंकर होते हैं, मिट्टी होती है और अलग अलग चीज़ें होती हैं। बट हमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ चाहिए वो उसके साथ और भी इम्प्योरिटीज़ हैं, तो जो ये इम्प्योरिटीज़ होती हैं इनको ही हम गैंग बोलते हैं।
नेक्स्ट है आपके पास क्वेश्चन, चीनाबार जो है वो किस चीज़ का ओर है? आपके ऑप्शन है मरकरी, प्लेटिनम, प्लेटिनम, आयरन। तो चीनाबार जो है वो हमारा मरकरी का ओर है। चीनाबार का जो हम लिखते हैं एच जी एस, ठीक है। और नेक्स्ट है हमारे पास रोस्टिंग और कैल्सिनेशन क्या होता है। रोस्टिंग जो है इसमें क्या होता है, हमारा जो सल्फाइड ओर है वो कन्वर्ट होता है ऑक्साइड में। कैसे होता है? जब हम उसको हीट करते हैं, ठीक है, in the presence of excess air. अब यहाँ पे मैं आपको एक, एक रिएक्शन लिख के देता हूँ। ये देखिए, ये जिंक सल्फाइड आया, यानी सल्फाइड आ गया ना, सल्फाइड का ओर आ गया हमारे पास। इसमें क्या होता है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जब हम इसको हीट करते हैं, हीट करते हैं तो ये किसमें चेंज हो जाता है, यहाँ पे हमने लिखा है कन्वर्टेड इनटू ऑक्साइड, तो ये चेंज हो जाता है जेड एन ओ में, ठीक है, और साइड में सल्फर डाइऑक्साइड निकल जाती है। तो इसको हम बोलते हैं रोस्टिंग। और कैल्सिनेशन में क्या होता है, जो हमारा कार्बोनेट होता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैंने ले लिया जिंक कार्बोनेट, तो इसको जो है लिमिटेड एयर की प्रेजेंस में हीट करेंगे तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, ऑक्साइड में, यानी जेड एन ओ में चेंज हो जाएगा, प्लस सी ओ टू निकल जाएगी। तो ये होती है हमारी कैल्सिनेशन। अब नेक्स्ट है हमारे पास कोरोजन और गैल्वेनाइजेशन। कोरोजन क्या होती है हमारी? कोरोजन सिंपल है, जैसे हमने देखा है पान, हम जो है जंग लगता है, ठीक है, जंग कैसे लगता है, अगर हम बाहर लोहे को छोड़ दें तो कोरोजन भी एक तरह का जंग है जो अलग-अलग चीज़ों पे लगता है। अब आपको पता होगा कोरोजन अगर तांबे पे अगर जंग लगे तो वो कैसा हो जाता है, तो वो हो जाता है हरा, कॉपर हमारा हरा हो जाता है। और अगर सिल्वर पे जंग लगे तो वो कैसी हो जाती है, काली हो जाती है। और लोहे पे लगे तो वो डार्क ब्राउन कलर का हो जाता है, ये आपको पता है। यहाँ कोरोजन आपको पता चल गया होगा। गैल्वेनाइजेशन क्या होता है? गैल्वेनाइजेशन होता है हमने क्या है प्रोटेक्ट करना है, यानी बचाना है किसको, आयरन या फिर स्टील को बचाना है हमने, तो हम कैसे बचा सकते हैं, उस पर क्या करो, एक कोटिंग कर दो, पेंट वगैरह तो आपने सुना होगा। बट गैल्वेनाइजेशन में होता है कि मान लो ये हमारा लोहे की रॉड है यानी या फिर और किसी चीज़ की रॉड है, तो इस, इस पर हम क्या करेंगे, एक कोटिंग कर देंगे, बाहर से परत चढ़ा देंगे। किस चीज़ की परत चढ़ाएंगे, जिंक की परत चढ़ाएंगे, जिस वजह से क्या होगा, वो उस वो जो है उसको जंग नहीं लगेगा। तो उसको हम बोलते हैं, अ, क्या बोलते हैं उसको हम, उसको बोलते हैं हम गैल्वेनाइजेशन। अब नेक्स्ट है हमारे पास एलॉय। एलॉय क्या होता है? एलॉय होता है होमोजीनियस मिक्सचर, ठीक है, homogeneous mixture of two दो, टू और मोर मेटल्स और मेटल और ए नॉन मेटल, यानी सिंपल बात, होमो मतलब होता है सेम। तो इस एक मिक्सचर होता है जिसमें हम क्या लेते हैं, धातुएँ ले लेंगे, ज़रूरी नहीं है एक ही धातु लेंगे, एक से ज़्यादा लेते हैं, दो भी ले सकते हैं, तीन धातुएँ ले सकते हैं, ठीक है। या फिर क्या ले सकते हैं, एक धातु ले लो, एक क्या ले लो, नॉन मेटल यानी अधातु ले लो। तो इसके मिक्सचर, मिश्रण को हम बोलते हैं एलॉय, ठीक है। इसका यूज़ कहाँ करते हैं हम, इससे क्या होता है, ये जो कोई प्रॉपर्टी है, है ना, मान लो जंग लगा है हमारा, लोहे पे जंग लग जाता है, तो हम क्या करते हैं, लोहे में कुछ ऐसी चीज़ मिक्स कर देंगे जिससे उसको जंग लगने की उसकी जो प्रॉब्लम है वो कम हो जाएगी, और या फिर वो जो होगा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। जैसे आपको एग्जांपल है सिंपल, कोविड जो है, अभी कोविड था दो तीन साल आपने देखा, तो कोविड में क्या था, हमें वैक्सीन लग रही थी। वैक्सीन लगने की वजह से क्या हो रहा था, हमारे अंदर क्या है, इम्यूनिटी आ रही थी कि हम कोविड से लड़ पाएँ। तो सेम वैसा है कि इसके अंदर भी हम कुछ ऐसी धातु या अधातु ऐड कर रहे हैं जिस वजह से इसकी जो है पावर जो है ज़्यादा बढ़ जा रही है, या फिर प्रॉपर्टी जो है इन इम्प्रूव हो जा रही है, ठीक है। यहाँ से आपको पता होना चाहिए कुछ ऐसी धातुएँ हैं, कुछ ऐसे एलॉय हैं। पहला मैं बताता हूँ आपको, जैसे एलॉय है हमारे पास स्टेनलेस स्टील, जो आप ब्लेड लेते हो, ठीक है, स्टेनलेस स्टील वो कैसे बनते हैं, उसमें हम दो तीन ऐसी धातुएँ इकट्ठी कर देते हैं। जैसे आपको पता होना चाहिए आयरन हो गया, इसके अलावा हम इसमें क्रोमियम डाल देते हैं, क्रोमियम और निकल। तो स्टेनलेस स्टील आपसे पूछ सकते हैं उसका स्टेनलेस स्टील जो है किस चीज़ से बना होता है, तो वो बना होता है आयरन से, क्रोमियम और निकल से, ठीक है। नेक्स्ट है, आपको पता है प्योर गोल्ड जो है हमारा ट्वेंटी फोर कैरेट गोल्ड होता है, प्योर गोल्ड इसको बोलते हैं, यानी उस तो हम उनको क्यों नहीं डालते हैं, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा जो है सॉफ्ट होता है, तो इसलिए हम उसको नहीं डाल पाते। तो जो हम यहाँ पे मैक्सिमम ज्वेलरी हम यूज़ करते हैं, ट्वेंटी कैरेट्स हो गया, ट्वेंटी टू कैरेट्स हो गया, एटीन कैरेट्स की भी होती है, बट मैक्सिमम हम यूज़ जो करते हैं वो है twenty two carats. Twenty two carats में क्या होता है, ट्वेंटी टू पार्ट्स जो हैं वो गोल्ड के होंगे और टू पार्ट्स या फिर कॉपर के होंगे या फिर सिल्वर के होंगे, ठीक है। अभी हमने एलॉय पढ़ा, एलॉय में क्या था, एक धातु थी और या एक, एक या एक से ज़्यादा, सॉरी दो या दो से ज़्यादा धातुएँ थी, या फिर धातु थी या अधातु, इसका मिश्रण था, उसको हम एलॉय बोल रहे थे। बट अगर हम एमलगम की बात करें तो एमलगम में क्या होता है, ये जो हमारी धातु होती है इसकी जगह हम लेते हैं मरकरी, ठीक है। एमलगम में अगर कोई भी हम धातु अगर मरकरी लें और बाकी साथ में कोई भी धातु या अधातु ले लें तो उसको हम बोलते हैं एमलगम।
नेक्स्ट है <clears throat> नेक्स्ट है हमारे पास brass is an alloy of, यानी ब्रास किस चीज़ का एलॉय है, यानी किस चीज़ का मिश्रण है। आपके ऑप्शन है कॉपर और जिंक, कॉपर और टिन, क्रोमियम और कॉपर, नन ऑफ these. तो ब्रास जो है हमारा कॉपर और जिंक का मिश्रण है, ठीक है। इसके अलावा जो हमारा ब्रॉन्ज है वो हमारा कॉपर और टिन का मिश्रण है। जो हमारा सोल्जर है, ठीक है, वो किस चीज़ का है, वो लेड और टिन का मिश्रण है। और ये सोल्जर जो है इलेक्ट जो वेल्डिंग करते हैं हम इलेक्ट्रिक वायर्स की, उसमें भी यूज़ होता है। नेक्स्ट है हमारे पास मेटलर्जी। मेटलर्जी मेटलर्जी क्या होता है, जब हम क्या करते हैं, ओर्स जो हैं, जो हमने मैंने बताया कि एक खेत में कहीं जगह पे जो है बहुत सारा आपके पास मान लो कि लोहा है, तो हम उसको जब निकाल रहे हैं, ठीक है, और उसको हम साफ़ कर रहे हैं, तो उस प्रोसेस को हम रिफाइन कर रहे हैं, तो उस प्रोसेस को हम मेटलर्जी बोलते हैं। जो नेक्स्ट है आपके पास, <coughs> यहाँ से आपके लिए यही इम्पोर्टेंट था। और यहाँ से अगर आपके लिए एक क्वेश्चन है घर के लिए, जो हमारे चिप्स के पैकेट्स होते हैं, ठीक है, उनमें आपको पता है गैस भरी हुई होती है, तो वो कौन सी गैस होती है? आपके ऑप्शन है nitrogen, oxygen, hydrogen, none of these. आप मेरे को कमेंट्स में बताएं और वीडियोस का रिव्यू भी दें आप, ताकि हमें पता चल सके। Thank you.